आपका हमारे चैनल में स्वागत है खुशी गुम होने की वज़े खुशी हमारे जीवन का अनिवारिय हिस्ता होती है ये जब ये कभी गुम हो जाए तो जीवन खाली-खाली सा लगता है तो अब जानिए खुशी गुम होने के कारण नमबर एक खुशी गुम होने का पहला कार्ण यह है हम कुछ बीती बातों को लेकर सोचने लगते हैं जिनसे हमको कुछ भी नहीं मिलता शिवाय दुख के तो ऐसी बातों को पीछे छोड़कर हमें आगे बढ़ना चाहिए ताकि हमारे भूत काल का हमारे वर्तमान पर कोई असर ना पड़े प्रभावित हमारा वर्तमान ना हो जब हम अपनी तुलना दूसरों से करने लग जाते हैं तब भी खुशी गुम हो जाते हैं कभी भी अपन आपने स्टेस्ट है महान है हम सभी इन विचारों को लेकर चलेंगे तो खुशी कम नहीं होगी नमबर त्री जब जीवन में किसी से धोका मिलता है जिसे आप बहुत मान देते हैं तो भी खुशी गुम होती है ऐसे समय में मन में ये विचार ना लाएं कि हमें उसके सचाई क्यों पता चली बल्कि शुक्र मनाएं कि उपर वाले ने उसकी असलियत दिखा दी पता नहीं फिर आगे क्या क्या नुकसान सहना पड़ता नमबर चार जब किसी चीज में सफलता नहीं मिलती तब भी खुशी गुम हो जाती है ऐसे समय में निराश होने के बजाएं अगला क्राय करें पूरन विश्वास रखें कि एक नए जोस के साथ फिर सफलता जरूर मिलेगी अब लोकन करें कि सफलता क्यों नहीं मिली नमबर पांच आपको या अपने कार्य को व्यवस्थित ढंग से करें तो खुशी बनी रहेगी व्यवस्थित से नह होने से भी खुशी ग हो जाती है ऐसे में हमें ये विचार करना चाहिए कि ये दुनिया का दस्तूर है जो आया है एक ना एक दिन वापस जाना ही पड़ेगा उनकी गुणों और आदर्शों को अपने अंदर जगाए रखें नमबर साथ कभी कभी आतम विश्वास की कमी से भी खुशी चले जात हमें जरूर बताएं हम फिर एक नए सब्जक्त के साथ आप सब के साथ होंगे धन्यवाद अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद